नीट यूजी रिजर्ट पर बवाल बढ़ा पेपर लीक की आशंका पर बोला NTA NTA डारेक्टर सुबोध कुमार ने क्या कहा नीट यूजी रिजर्ट जारी होने के बाद से इस्टूडेंट्स, पैरेंट्स और कोचिंग टीचर्स National Testing Agency यानी की NTA पर कई तरह के आरूप लगा रही है नीट रिजर्ट में गरबडी की आशंका जताई जारी है जिसमें पेपर लीक की आशंका पहली बार इतनी ज़्यादा संख्या में इस्टूडेंट्स का टॉप करना बिना नोटिफिकेशन ग्रेस मार्क्स देना मार्क्स और रैंक में गरबडी आधिको लेकर लगातार सवाल उठ रहे हैं नीट रिजर्ट को लेकर उठ रहे सवालों के बीच NTA के डारेक्टर जनरल सुबोध कुमार ने प्रेस कॉन्फरेंस कर कई सवालों से परदा उठाया है प्रेस कॉन्फरेंस के दोरान NTA निदेशक ने कहा अगर समित को लगता है कि दोपारा पर इक्षा होनी चाहिए तो हम इसका आयोजन करेंगे हमारी कमेटी की बैठक हुई और उन्होंने केंद्रों और CCTV के सभी डिटेल्स देखे हैं उन्हें पता चला कि कुछ एक्जाम सेंटर्स पर समय की बरबादी हुई और छात्रों को इसके लिए मुआउजा दिया जाना चाहिए समिती ने सोचा कि वे शिकायतों का समधान कर सकते हैं और छात्रों को मुआउजार दे सकते हैं इसलिए कुछ छात्रों के हंक बढ़ाती गए सुभूत कौरार सिंग का यकूरा बयान सुनी खिर्वांस की टाइम लोस होता है तो दर एल फिल इस फर्मूला ओ लाए ला विडं़ते के लिए एक्वान का लिए स्थ और लिए भी jest जिए जर अब्रेष्ट मना इसाइए का लिए जलेख प्रेश्ट प्रेश्टर लंचिए जर एक्वार लिए जए कर दूचार फ़िज आपके हुऌ आफ जा सोइची Κी आपके। हम आफ आपके एivid dela को जा समय आफ, आफ स번मेर को सबढ्सक्रब सर अरये जाफ्रानtechnाट्व के 10 एफ सबस्था अपकें घर समय कर दो नह स्वाजँ कर दाफ देहरते लाफ पसक्किड oni प्रेस्टेट, वे स्कार्थद अनों करते हैं, वे तेस्ट हापने अईज़के प्रेस्टे अफर्ट प्रफॉंगी सेन्टर सवगा इसेन्टर वार्टी इसेन्टरू अप्रॉंग उगा हुड़ुडश के वे एफ्टेट को ऐसे वे लिए जग मतली को प्राइब तो करिक बाता देच जग लीट कर लिए रिए सब्सक्राइब अ क्यों सब्सक्राइब कर दो इसे विए फिर बात्या सकता वेन देट दो किया इस बाता है like two hours 28 minutes later so we said that there is no paper leak and and we reconducted the exam at that center with a different question paper and it went smoothly and then there were allegations from some other centers that there is a possibility of paper leak so we all again analyzed our system and denied that report through the press release on 6th of May so the whole exam process has been a very transparent and the integrity of the exam was not compromised at all and the categorically like stated in the word press release so we like assure all the student community that the exam has been done with full integrity so this is like a brief of the things